Hello friends, I am Rachna, welcome back my YouTube channel. आज हम आपको पुरानी साड़ी में से एक डबल लेयर गाउन डिज़ाइन करना बताएंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें साड़ी को कट करना है। तो साड़ी को हम किस तरीके से कट करेंगे वो भी हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किस तरीके से हम एक साड़ी में से बहुत ही सुंदर गाउन डिज़ाइन कर सकते हैं। तो हमें यहाँ पे साड़ी में से जो पल्लू होता है वो हमारा काफ़ी वर्क वाला होता है। तो सबसे पहले हमें पल्लू को ही कट करना है। इस पल्लू से हम गाउन को डिज़ाइन करेंगे और जो जैसे कि इसमें दोनों साइड में बॉर्डर है और पल्लू में साइड में भी बॉर्डर होता है। इस बॉर्डर को मैंने यहाँ से कट कर लिया है। इससे मैं टॉप है उसको डिज़ाइन करूँगी। तो यहाँ पे पहले मैंने पल्लू को कट किया है और साइड से बॉर्डर भी निकाला है। और जो साड़ी है हमारी अब पल्लू कट करने के बाद तो हमने यहाँ पे लेंथ कट की है। तो हमें लेंथ इसकी ट्वेंटी सिक्स इंच लेनी थी तो हमने इसे ऊपर से कट कर लिया है। यदि आप फुल लेंथ का बनाएं तो पहले जो लास्ट में प्लेन फैब्रिक होती है साड़ी में उसे कट कर लें टॉप पार्ट के लिए। तो मुझे तो कम लेंथ का बनाना था तो मैंने इसकी लेंथ ट्वेंटी सिक्स इंच लेकर इसे ऊपर से कट कर लिया है। जो टॉप पार्ट रहेगा, जो ऊपर का कपड़ा बचा हुआ है, मैं उसमें से कट कर लूँगी। यदि आप फुल लेंथ का बनाएं तो आप प्लेन फैब्रिक को कट कर लें जो साड़ी में साइड में होती है। देखिए, लेंथ तो आपको मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग लेनी है और चौड़ाई आप जितनी चाहें रख सकती हैं। और हमें इसे सेंटर से भी कट करना है क्योंकि हमें इसमें दो पर्दे चाहिए, एक हमें बैक के लिए और दूसरा फ्रंट के लिए। तो यहाँ पे हमने ये टू पर्दे कट किए हैं और जो साड़ी में वर्क होता है नीचे की तरफ, ये हमारा बॉटम पार्ट पे आएगा। तो हमने ऐसे टू पर्दे कट किए हैं। तो इसकी लेंथ है वो ट्वेंटी सिक्स इंच है, आप ध्यान रखें ट्वेंटी सिक्स इंच इसकी लेंथ है। और हम जो डबल लेयर बना रहे हैं उसकी लेंथ इससे फोर इंच हम कम रखेंगे और ये लेंथ हमारी ट्वेंटी सिक्स इंच है। तो इसके बाद जो ये ऊपर की साइड में कपड़ा बचा हुआ था इसमें से हमें टॉप पार्ट कट करेंगे अब, क्योंकि हमारी ये कम लेंथ का था तो हमने इसे ऊपर की साइड में से ही जो ये कपड़ा है इसमें से हम टॉप की cutting करेंगे। तो यहाँ पे हमें कपड़े को एक बार फोल्ड करना है और इसके बाद हम इसे दोबारा से फोल्ड करेंगे। तो हमें टॉप पार्ट की cutting करने के लिए कपड़े को फोर लेयर में फोल्ड करना है। तो यहाँ पे हमने फोर लेयर में फोल्ड किया है, जितना हमें कपड़ा चाहिए उतना हमने फोल्ड किया है और जो साइड में कपड़ा है इसे हम कट करेंगे। तो यहाँ पे हमने साइड वाले कपड़े को कट कर दिया है, इसे हमने फुल लेयर में फोल्ड किया है।
अब हमें इसकी drafting करनी है तो कपड़े को हम ऐसे सीधा करेंगे ताकि आपकी समझ में अच्छे से आ सके। और जो हमारा एक कपड़ा है, एक साइड हमारी कपड़े की बंद है और इधर की साइड है कपड़े की खुली हुई है। तो अब हमें क्या करना है, बंद साइड की तरफ से हमें शोल्डर की मार्किंग करनी है। तो यहाँ पे हम शोल्डर ले रहे हैं फाइव इंच, जो भी आपका शोल्डर हो आप उसका हाफ लें। तो यहाँ पे हम फाइव इंच पे एक मार्क कर रहे हैं। इसके बाद जो हम आर्म होल्स की लेंथ ले रहे हैं वो हम फाइव एंड हाफ इंच ले रहे हैं। baby dress में आर्म होल्स की लेंथ शोल्डर से हाफ इंच अधिक रखते हैं क्योंकि ये बेबी long gown है। तो यहाँ पे हमने आर्म होल्स की लेंथ फाइव एंड हाफ इंच ली है। इसके बाद यहाँ पे हमें चौड़ाई का फोर्थ लेना है, जो भी आपकी चौड़ाई हो उसका फोर्थ लें। तो यहाँ पे मैं एट इंच पे मार्क कर रही हूँ, वन इंच मैं मार्जिन के लिए ऐड कर रही हूँ। और जो हमारा ये टॉप पार्ट होगा ये हमारा चौदह इंच का सिल के तैयार होगा। तो यहाँ पे हम जो इसकी लेंथ ले रहे हैं वो हम पंद्रह इंच ले रहे हैं, एक इंच हम इसमें सिलाई के लिए ऐड कर रहे हैं। ये सिल के तैयार चौदह इंच का होगा, तो इसलिए हमने इसकी लेंथ पंद्रह इंच ली है। फिफ्टीन इंच हमें इसकी लेंथ लेनी है और इस लाइन को हमें ऐसे खींचना है। तो यहाँ पे हमने चौड़ाई का फोर्थ लिया था, यहाँ पे हमें कमर का फोर्थ लेना है। तो यहाँ पे हम सिक्स एंड हाफ इंच पे हमें एक मार्क करना है। कमर है ट्वेंटी सिक्स इंच, छब्बीस इंच कमर है, तो उसका फोर्थ हुआ सिक्स एंड हाफ इंच। तो यहाँ पे हमने सिक्स एंड हाफ इंच पे एक मार्क किया है और वन इंच यहाँ पे भी हम सिलाई के लिए ऐड कर रहे हैं। इसके बाद इन लाइनों को हमें आर्म होल्स की तरफ ऐसे मिलाना है। तो हमें ऐसे इस लाइन को ऐसे खींचना है। मैं यहाँ आपको बहुत ही आसान तरीके से बता रही हूँ ताकि आपको समझ में आ सके, कोई जल्दी नहीं है, इसलिए मैं आपको आराम से ये drafting करना बता रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने इस लाइन को ऐसे खींच दिया है। इसके बाद हम आर्म होल्स की drafting कर रहे हैं। जो भी आर्म होल्स की लेंथ हो सेंटर पे हमें एक मार्क करना है और यहाँ पे हम वन इंच पे मार्क करेंगे क्योंकि ये baby dress है, इसलिए हम वन इंच पे मार्क कर रहे हैं। और हमें ऐसे गोलाई करनी है, जो मार्क हमने सेंटर पे किया था वहाँ से हम ये गोलाई करेंगे। ये हमारी बैक आर्म होल्स की drafting होती है। सेंटर के मार्क पर हम हाफ इंच गले की तरफ करेंगे और हाफ इंच ही हमें यहाँ पे मार्क करना है। और अब हमें इसकी गोलाई करनी है। तो जो ये मार्किंग होती है ये हमारे फ्रंट आर्म होल्स की होती है। तो यहाँ पे हम ऐसे गोलाई कर रहे हैं, ये हमारे फ्रंट आर्म होल्स की drafting है। अब हम गले की drafting करेंगे। तो यहाँ पे गले की चौड़ाई मैं टू इंच रख रही हूँ। तो हमने ऐसे टू इंच पे एक मार्क किया है और इसके बाद यहाँ पे जो गले की लेंथ है, फ्रंट गले की लेंथ मैं फोर इंच रख रही हूँ। तो यहाँ पे हमें फ्रंट गले की लेंथ फोर इंच रखनी है। तो यहाँ पे हम फोर इंच पे एक लाइन खींचेंगे और ऐसे हमें बॉक्स बनाना है और हाफ इंच पे हमें गोलाई करनी है। ये हमारा फ्रंट का गला होगा।
इसके बाद हमें बैक गले की लेंथ लेनी है। बैक गले की लेंथ मैं टू एंड हाफ़ इंच ले रही हूँ। तो हमें टू एंड हाफ़ इंच पे एक मार्क करना है, ऐसे हमें बॉक्स बनाना है और यहाँ पे हमें हाफ़ इंच पे इसकी गोलाई करनी है। ये हमारा बैक गला होगा। इसके बाद एक मार्क हम आर्म होल्स पर करेंगे हाफ़ इंच पर। तो यहाँ पे हम हाफ़ इंच पे एक मार्क कर रहे हैं आर्म होल्स पर और गले की तरफ ऐसे इस लाइन को तिरछा करेंगे। तो गले से आर्म होल्स की तरफ हाफ़ इंच डाउन करते हैं। ये हमारी जो टॉप पार्ट है इसकी हमने drafting कर ली है। अब हम आपको इसे कट करना बता रहे हैं। पहले हम शोल्डर की तरफ से कट कर रहे हैं, फिर हमें आर्म होल्स की तरफ से कट करना है साइड से। अब हम इसे यहाँ से कट करेंगे। इसके बाद हम दोनों गले साथ में ही कट करेंगे, बैक गले दोनों पर्दों के। इसके बाद अब हमें एक पर्दे को अलग करना है जो हमारा बैक पर्दा होगा और फ्रंट पर्दे को हमें अच्छे से फोल्ड करना है और यहाँ पे हमें फ्रंट आर्म होल्स की cutting करनी है। तो यहाँ पे हम फ्रंट आर्म होल्स की cutting कर रहे हैं और यहाँ पे गले की भी हमें cutting करनी है। तो हमने जो ये पर्दे हैं ये हमारे कट हो गए हैं। तो टॉप के पर्दे भी कट हो गए, घेर भी कट हो गया। तो हमारा जो ये गाउन है ये हमारा कट हो गया है। इसके बाद जो हमारा ये पल्लू है इसमें से हम गाउन को डिज़ाइन करेंगे। तो अब हम उसमें से आपको कट करना बताएंगे। पहले हम आपको टॉप को डिज़ाइन करना बता रहे हैं। जैसे कि जो हमने साइड से लेस कट की थी पल्लू में से, आप इस लेस को ऐसे टॉप में फ्रंट पर भी लगा सकती हैं इस तरह से। और यदि इस तरह से आपको अच्छा ना लगे तो दूसरा तरीका है, आप लेस को ऐसे भी लगा सकती हैं। एक लेस आप ऐसे लगा लें और दूसरी लेस कमर पे भी आप लगा सकती हैं। तो ऐसे आप टॉप को डिज़ाइन कर सकती हैं। इसके बाद अब जो हमारा पल्लू है, अब हम आपको उसे कट करना बताएंगे कि उसका हमें क्या करना है। तो यहाँ पे अब हम पल्लू की cutting करना बता रहे हैं आपको। तो हमें ये पल्लू लेना है और इसे हमें ऐसे फोल्ड करना है। आप ध्यान रखें, इसे हम लेंथ में फोल्ड कर रहे हैं। तो जो हमारा ये बॉटम पार्ट रहेगा ये दोनों तरफ सेम होगा। तो हमने इसे ऐसे फोल्ड किया है लेंथ में। और जो इसकी लेंथ है वो है इसकी ट्वेंटी टू इंच। तो जो हमारा पहला घेर था, skirt पार्ट था, उसकी लेंथ ट्वेंटी सिक्स थी और इसकी जो लेंथ है वो ट्वेंटी टू इंच है। बाईस इंच इसकी लेंथ है फोल्ड करने के बाद, क्योंकि हमें टू पर्दे चाहिए। इसकी लेंथ हमने ली थी छब्बीस इंच और पल्लू में से हम लेंथ ले रहे हैं बाईस इंच। यदि आप कम करना चाहें तो लेंथ को कम भी कर सकती हैं। मैं इतनी ही रख रही हूँ, मुझे कम चार इंच कम चाहिए थी, ये उतनी ही है। और हम इसे सेंटर से कट कर रहे हैं। चौड़ाई तो हमें उसी पर्दे के बराबर रखनी है।
दोनों पर्दों की चौड़ाई तो हमें सेम रखनी है, दो पर्दे हैं, इसमें भी एक बैक का पर्दा है और दूसरा फ्रंट का पर्दा है। तो हमारे जो ये घेर वाले पर्दे हैं, ये हमारे टू पर्दे हैं और टू पर्दे हमने पल्लू में से कट किए हैं, टू पर्दे हमने तब कट किए थे। तो हमारा इस तरीके से डबल लेयर बनेगा। तो हमारी जो ये कटिंग है ये कंप्लीट हो गई है। मैं आपको इसे एक बार रख के दिखा देती हूँ। तो ऐसे इसकी लुक आएगी, ये डबल लेयर इस तरीके से आएगा, ऐसे ही बैक पर आएगा और ऐसे ही फ्रंट पर आएगा। और इसके बाद इस लेस को आप ऐसे लगा लें। यहाँ पे टॉप में ऊपर की साइड में ऐसे सिंपल ही लेस सिलनी है और ऐसे कमर पर भी आप इस लेस को सिल सकती हैं और ऐसे ही आप बैक पर्दे में भी लेस लगा सकती हैं। और इसे सिलना बहुत ही आसान है। पहले आप टॉप वाला पर्दा तैयार करें। मैं आपको सिलने का तरीका बता रही हूँ। सबसे पहले हमें फ्रंट टॉप का पर्दा लेना है और इन लेसों को जैसे हमने रखी हैं ऐसे ही आप सिल लें और इसके बाद दोनों पर्दे के गले बना लें। उसके बाद जो हमारा ये घेर है, फ्रंट के भी टू पर्दे हैं और बैक के भी टू पर्दे हैं। पहले हमें फ्रंट के दोनों पर्दे लेने हैं और ऊपर की साइड में हमें सिलाई लगानी है। दोनों पर्दे पर हमें सिलाई लगा लेनी है क्योंकि चौड़ाई हमारी सेम ही है। और इसके बाद हमें इसमें प्लेट्स भर लेनी है और इसके बाद सिंपल ही तरीका है। मेरी सिलाई की वीडियो डिलीट हो गई थी, सोचा मैं आपके साथ ये कटिंग ही शेयर कर लूँ और आपको बता सकूँ कि आप साड़ी में से कितना सुंदर गाउन डिज़ाइन कर सकती हैं, क्योंकि सिलाई तो मैं इसकी आपको नहीं दिखा पाऊँगी क्योंकि डिलीट हो गई है। फ्रेंड्स, यदि आपको सिलाई भी नहीं आती है तो आप मुझे कमेंट करके बताएँ, मैं सेम ऐसी ही दूसरी वीडियो बनाऊँगी सिलाई की, आप उसमें देख सकती हैं। तो यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।